दोस्तों आज की वीडियो में फुली स्टिचिंग के साथ Afghani salwar की कटिंग के साथ बताने वाला हूँ। ये वीडियो आपको शुरू तक और लास्ट तक देख लिया ना तो Afghani salwar जो है प्रॉपर बनाना आपको आ जाएगा। दोस्तों क्या है, पहले मैं आपको कटिंग बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको पेस्टिंग करना बताऊंगा। यहाँ पे सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूँ, मतलब कि कुछ भी नहीं छूटेगा। और ये वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया ना तो आपको ये लगेगा कि आपने Afghani salwar बस चुटकियों में बना लिया है। तो इस वीडियो को जो है आपको पूरा शुरू से लास्ट तक देखना है और बारीकी से हर बात को मेरे समझना है कि आपने कैसे करना है, किससे कैसे कटिंग करना है, कितना आपको लास्टिक लगाना है, कौन से साइज में लास्टिक कितना लगता है, सब कुछ जो है दोस्तों यहाँ पे बारीकी में आपसे बताने वाले हैं। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले मैं अपने टेबल पर यहाँ पे आ चुका हूँ। टेबल पे आने के बाद करना क्या है, इसको हमने डबल फोल्ड करके बिछा रखा है और डबल फोल्ड जो करके बिछा रखा है दोस्तों, ऊपर से जो भी छोटा बड़ा हो रहा है उसको आपको कटिंग करके निकाल देना है। ठीक है, देखिए डबल फोल्ड हमारा कर रखा है। ठीक है, आगे के साइड हमारा फोल्ड हो रखा है, किनारे हमारे इस साइड है। ठीक है, चलिए अब क्या करना है, यहाँ पे आपको लंबाई नापने, सबसे पहले यहाँ पे आपको ढाई इंच का निशान लगाना है इस तरह से, और यहाँ पे भी ढाई इंच का निशान लगाना है, यहाँ पे भी ढाई इंच का ही निशान लगाना है। ठीक है, ये क्या है हमारा लास्टिक वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने ढाई इंच का निशान लगाया। उसके बाद यहाँ से हमने यहाँ पे नापना है हमें इसका, इसकी लंबाई हमारी चौंतीस है दोस्तों। तो ये लंबाई हमारा नापने के बाद इसको हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें ढाई इंच निकालना है, जो पेस्टिंग लगाएंगे, जो बेल्ट, जो पेस्टिंग बेल्ट है उसको हमें निकालना लगाना है। ठीक है, तो करना क्या है आपको, पेस्टिंग बेल्ट जो लगाना है यहाँ पे हमें निशान लगा लेना है। ठीक है, हमने ढाई इंची निकाल करके पेस्टिंग बेल्ट का निशान लगा लिया। अब यहाँ पे सोलह इंची सत्रह इंची यहाँ पे हमें रखना है, यहाँ पे सत्रह इंची रखना है इसे हाफ में, सत्रह दूनी चौंतीस होता है तो आपको सत्रह इंची रख लेना है। ठीक है, आसन यहाँ पे आपको नापना है, जो हिप का चौथाई है, वहाँ पे हिप मान लो मेरा चालीस है तो यहाँ पे हमें छियालीस इंची रखना है। ठीक है, तो मतलब कि हिप से छः इंची सात इंची आपको यहाँ पे लूजिंग देना है, जो हिप आपको होगा। मान लो चालीस है तो चालीस के छः इंची और प्लस कर दो छियालीस हो गया, तो इसी हिसाब से यहाँ पे इसको प्लस करना है। ठीक है, आ, आपको आ, आसन जो रखना है दोस्तों, यहाँ पे आसन जो आपको रखना है वो आपको रखना है साढ़े चौदह। ठीक है, और एक चीज़ बता दो, हैवी साइज़ का आसन जो है आपको पंद्रह रखना है, नॉर्मल साइज हो या मीडियम साइज हो तो आपको साढ़े चौदह आसन आपको आराम से कंफर्टेबल चल जाएगा। ठीक है, इसमें मियानी वगैरह देने का कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, कोई मियानी देने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए यहाँ पे ये निशान लग चुका है पूरा, लगभग निशान यहाँ पे मेरा लग चुका है। अब मैं इसको कटिंग करूँगा बारीकी से। दोस्तों आपको देखना है, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना है, जब भी आपको एक ही वीडियो में आपको आ, कटिंग भी आपको बताएंगे, पेस्टिंग भी बताएंगे, स्टिचिंग भी बताएंगे, यानी कि सब कुछ इसी वीडियो में डिटेल से आपको समझाने वाले हैं। ठीक है, तो ये पे देखिए यहाँ पे हमारे कटिंग यहाँ पे हो चुका है इस तरीके से। ठीक है, ये थोड़ा सा और लग रहा है मुझे कटिंग करना पड़ेगा, तो मैं इसको और कटिंग कर लेते हैं। थोड़ा सा टेबल थोड़ा सा छोटा है इसलिए इसको सेटिंग करके हम इसे कटिंग कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इसके कटिंग हमारे जो है आसन का भी हो चुका है। आराम से यहाँ पे चटका लगाएंगे। ठीक है, यहाँ पे भी लगाएंगे जो हमारा लास्टिक का लगेगा। ठीक है, इस तरह का इसको नाप लेंगे। यहाँ देखिए हमारा साढ़े चौदह इंच आ जा रहा है आसन, और आपको भी इसी इस तरीके से साढ़े चौदह इंच आसन रख करके इसको कटिंग कर लेना है बारीकी से। ठीक है, अब यहाँ पे नीचे क्या करना दोस्तों, इस तरीके से प्लेटिंग डालना है। जैसे हमने आ, सलवार के बेल्ट में डालते प्लेटिंग, वैसे आपको यहाँ पे नीचे प्लेटिंग डाल लेना है, ठीक है। तो ये चीज़ हम चल के अपने मशीन पे बताएंगे और मैं आपको पेस्टिंग करके बताएंगे, सब कुछ करके बताएंगे वहाँ पे। यहाँ पे पहले हमें प्लेटिंग डाल लेना है इस तरीके से, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए बारीकी से यहाँ पे समझना है आपको। प्लेटिंग डाल करके यहाँ पे जो हमारी मोहरी है पंद्रह इंची, तो आपको पंद्रह इंची रेडी कर लेना है इसको। तो फटाफट प्लेटिंग डाल लेते हैं। प्लेटिंग डालने के बाद पंद्रह इंची हमें इसको रेडी करना है। पंद्रह इंची रेडी करने के बाद दोस्तों आपको जो है पेस्टिंग लेना है, ठीक है। तो पहले इसको रेडी कर लिए, यहाँ पे देखिए कटिंग हो चुका है दोनों का, तो अच्छे तरीके से यहाँ पे प्लेटिंग हो चुका है। अब यहाँ पे हमें इसको दोनों बराबर करके नापना है कि दोनों बराबर आ रहा है कि नहीं। यहाँ पर तो दोनों पल्ला दोनों पैर का हमारा बराबर आ रहा है। ये है हमारा पेस्टिंग रोल और इस पेस्टिंग रोल को हमें पेस्टिंग करना है, यानी कि जिसको कहते हैं चिपकाना है। चिपकाने के बाद ही मैं आपको समझाऊंगा अपने मशीन पर। पहले मैं यहाँ पर टेबल पे इसको अच्छे तरीके से स्टीम प्रेस से चिपका लेंगे। अगर आपका स्टीम प्रेस नहीं, नॉर्मल प्रेस है तो आपको सिलाई लगा के भी रोक लेना, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चिपका लेंगे थोड़ा सा ग्रेस और शाइनिंग अच्छी आ जाती है। तो आप देख लीजिए आपका सुविधा जैसे है और इतना आप सिलाई मार के भी इसको बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लगभग हमने पेस्टिंग करके हमारा रेडी हो चुका है। यहाँ पे पेस्टिंग कर कर लिया हमने। इसको फोल्ड करना है इस तरह से। फोल्ड करने के बाद यहाँ पे एक प्रेस और मारना है हमें। प्रेस दोस्तों हो चुका है, कटिंग भी हमने कर लिया। आप लाए हैं अपने टेबल पे। टेबल पे दोस्तों इसको हमें लगाना है। तो सबसे पहले पल्ले को नीचे रखना है, उसके ऊपर ये पेस्टिंग रोल रखना है और इसके हिसाब से यहाँ पे सिलाई आपको लगा देना आधा इंच पकड़ के। अब यहाँ पे आधी इंच की सिलाई लगाना है। जो पहले सिलाई हमने लगाई थी उसको दबा देना है, ठीक है, छोड़ना नहीं है। अच्छे तरीके से वहाँ पे उसको दबा करके लगा लेना है। तो यहाँ पे दोनों पल्ले को एक साथ हम लगा लेते हैं फटाफट। लगाने के बाद मैं आपको पक्का करके दिखाऊंगा। और दोस्तों अफगानी सलवार बहुत ही इजी है और बहुत ही सरल तरीके से यहाँ पे बनता है। आप नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस पर एक से एक लेटेस्ट वीडियो मैं अपलोड करता रहता हूँ और आपको जानकारी देता रहता हूँ कि किस तरह से आपको यहाँ पे सलवार बनाना है, अफगानी सलवार बनाना है, ड्रेसेस बनाना है, सब कुछ ए टू जेड बताता हूँ। देखिए दोस्तों अब हमारा यहाँ पे नीचे से लग चुका। अब मैं इसको पैच कर रहा हूँ, जिसको करते हैं बढ़ता हुआ बनाना। तो यहाँ पे हमने इसको पैच कर दिया, ऊपर का भी एक सिलाई लगा दिया है लब का, और बहुत ही खूबसूरत तरीके से यहाँ पे इसको लगाया जा रहा है, ठीक है। चलिए कटिंग कर लेना, बराबर कर लेना है, इसको मोहरी करना है अभी। और मोहरी यहाँ पे हम नापेंगे कि हमारी मोहरी कितना है। तो मोहरी यहाँ पे दोस्तों जैसे कहते हैं कि हमारी मोहरी है साढ़े तेरह, तो यहाँ पे हमने करना है इसको तेरह ही करना है, क्योंकि तेरह पे सिलाई लगाना है, तो तेरह पे सिलाई लगा देते हैं फटाफट, ठीक है। चलिए अगर आप पहली बार आए हैं हमारे चैनल तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिए, ताकि लेटेस्ट वीडियो जब भी अपलोड करूँ आपको मिल पाए। और सपोर्ट कीजिए, प्यार दिखाइए, जिस तरह से आप दिखाएंगे मैं आपको एक से एक डिज़ाइन और क्वालिटी में वीडियो लेके आऊँगा आपके लिए, ताकि आप समझ करके और अपने घर में अगर नए हैं तो बच्चे हैं या आप खुद समझना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो सब कुछ बारीकी से यहाँ पर समझाऊंगा और सिखाऊंगा, ठीक है। बस प्यार और कमेंट आप आप लोग कीजिए, मनोबल थोड़ा बढ़ेगा, हौसला बढ़ेगा, तो आपका सारा काम यहाँ पे हम करते रहेंगे।
ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों आसन हमें जोड़ लेना है। आसन जोड़ना किस तरीके से, इस तरीके से आसन जोड़ना है। देखिए यहाँ पे इस तरीके से आसन हमें जोड़ लेना है, एक दूसरे के अंदर आसन रख करके हमें जोड़ना है, ठीक है। ऐसा नहीं अलग अलग पकड़ करके और जवाबी से इस तरह से आसन जोड़ लेना है। यहाँ पे आसन भी हमारा लगभग जुड़ चुका है। ये देखिए बहुत ही सरल तरीका है दोस्तों और बहुत ही इजी तरीका है। वीडियो पूरा जरूर देखिए, आपको सब समझ में आ जाएगा किस तरीके से यहाँ पे बनाना है आपको। देखिए ये हो चुका है, ठीक है। अब क्या करना दोस्तों, इस पे यहाँ पे तो हमारा काम हो चुका। अब लास्टिक जो हमारा दोस्तों, मान लो हमारा लास्टिक तीस इंची है, ठीक है। तो इसमें जब तीस इंची कमर में लास्टिक डालना है तो आपको चार इंची माइनस करके डालना है। ध्यान रखना कमर के हिसाब से चार इंची आपको कम करके लास्टिक डालना है। जो भी आपका कमर है उसमें आपको चार इंची माइनस कर देना है, यानी कि कम कर देना है। उसके बाद लास्टिक आपको कट करके जोड़ करके लगा देना है। यहाँ पे लास्टिक भी बहुत लगाने के बहुत अच्छी तरीके से कला है जो मेरा यहाँ पे ये मैं कर रहा हूँ, तो इसी तरीके से आपको भी यहाँ पे करना है। बहुत ही बारीकी तरीके से फिटिंग के तरीके से लास्टिक यहाँ पे लगाना है। और लास्टिक लगाने के बाद ही बहुत ही खूबसूरत ग्रेस यहाँ पे आता है, मतलब अफगानी सलवार लगभग रेडी हो चुका है दोस्तों। और तीसरी बात मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि बहुत सारे लोग के बेल्ट वाला अफगानी सलवार बनाते हैं, तो बेल्ट वाला भी एक अलग तरीके का अफगानी सलवार आप कमेंट करेंगे तो मैं बेल्ट वाला भी अफगानी सलवार जो मैं आपको जल्दी ही बता दूंगा कि किस तरह से आपको बेल्ट वाला अफगानी सलवार बनाना है। बाकी ये अफगानी सलवार जो मैंने बनाया ये लेटेस्ट में है और बहुत ही खूबसूरत तरीके से बन रहा है, प्लाजो लुक में आता है और मतलब अफगानी सलवार बैलून वाला बहुत ही खूबसूरत तरीके से चल रहा है ट्रेंड में और यही इसका डिमांड ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि प्लेटें व्लेट डालने की ज़रूरत नहीं है इसमें और सिर्फ नीचे डालना है और ऊपर लास्टिक लगा देना है। बिल्कुल सही तरीका है और ये बहुत सारा ट्रेंड में जो ज़्यादा चल रहा है दोस्तों, तो इसको ज़रूर आप बनाइए और फॉलो कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।